SMS के जरिये टिकट खरीदने की प्रक्रिया दो चरणों में पूरी होगी पहले चरण में उपभुगता स्क्रीन पर दिखाएगे फॉर्मेट में SMS एक तीन नौ पर भेज सकते हैं यात्री को बोर्डिंग स्टेशन वो जिस शहर तक यात्रा करनी है उसका नाम यात्रा की तारीख, क्लास, यात्री का नाम, उम्र और जेंडर की जानकारी मैसेज करनी होगी इस तरीके से एक बार में अधिक्तम 6 लोगों का रेल आरक्षन किया जा सकता है इसके बाद उपभुकता को IRCTC से एक मैसेज प्राप्थ होगा जिसमें ट्रांजेक्शन आईडी, टिकट किराशी, सर्विस चार्ज, कुल किराया, सीटों की उपलब्धता और यदि टिकट बुक कराना चाहते हैं तो पेमेंट के विकल्प प्राप्थ होगे दूसरा चरण भुकतान प्रक्रिया से जुड़ा है इसमें उपभुकता को पहले ट्रांजेक्शन आईडी, उसके बाद IMPS में अपनी MMID और OTP नंबर टाइप करना होगा इसके बाद IRCTC यूजर आईडी टाइप करनी होगी भुकतान को अधिक्रित करने के लिए बैंक की ओर से Mobile Money Identifier, MMID और IRCTC की ओर से One Time Password भेजा जाएगा इस मैसेज के जवाब में यात्री को एक Confirmation SMS प्राप्थ होगा टिकट Confirm होने की स्थिति में यात्री को PNR, टिकट नंबर और टिकट के विवरन का मैसेज प्राप्थ होगा यात्री चाहे तो Mobile के जरिये ही अपनी टिकट रद भी करा सकते हैं रेल मंत्री के मताबिक इस सुविधा से प्रवासी कामगारों को काफी फायदा पहुँचेगा इस सेवा के बारे में आम लोगों की राय कुछ इस तरह है SMS की सुविधा शुरू कर दिये सरकार ने अच्छा है बढ़िया है लोगों के लिए क्योंकि इसमें लोगों को फायदा ही होगा घर बैटे टिक्टे बुक हो जाती है और क्या करते हैं लाइनों में नहीं लगना पड़ेगा दलालों से मुक्ती मिलेगी सरकार ये जो बेवस्था बना रही है ठीक बना रही है पबलिक के लिए एक तो भीरभार से लाइन से बच जाएगी बड़ी दिक्कत उठानी पड़ती है और दलालों से जो ये दिक्कत आती है पबलिक को वो दलालों से बच जाएगी इस सेवा में प्रतेक SMS पर उपभोगता को 3 रुपे खर्च करने होंगे यानि एक टिकट बुकिंग की कीमत 6 रुपे होगी सिधान्त सिबल की रिपोर्ट डिडी निउस दिल्ली